हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. यदि आप हैं कक्षा आठ के स्टूडेंट तो मैं आप लोगों के लिए वर्ग पाँच का हिंदी का प्रश्न पत्र लेकर के आ चुका हूं, जिसका आप लोग को बहुत देर से इंतजार था। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे video और सारा क्वेश्चन आंसर को हम लोग देखना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से आप लोग का क्वेश्चन पेपर स्टार्ट है, इसमें कुछ आप लोग को लिखना है, जैसे छात्र छात्रा का नाम, वर्ग क्रमांक, विद्यालय का नाम, प्रखंड का नाम, उसके बाद है संकुल का नाम और जिला का नाम, इतना आपको लिखना पड़ेगा। अब उसके बाद फिर हम लोग आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर एक में, तो यहाँ पे आप लोग को मिलाना है। तो जैसे टिपटिपवा है तो एक तरह से लोक कथा, तो लोक कथा में मिल जाएगा। म्यान का रंग कहानी है तो कहानी में मिल जाएगा। ममता की मूर्ति <clears throat> जीवनी है तो जीवनी में मिल जाएगा। चिट्ठी आई है पत्र है तो वो हो जाएगा। उसके बाद अंधेर नगरी एकांकी है तो उसमें मिल जाएगा। ठीक है, आगे की ओर अब हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो शब्दों में दीजिए। तो चित्रकार ने शेर को क्या कह करके बुलाया था? तो चित्रकार ने शेर को यमराजा का मित्र कह करके बुलाया था। ठीक है, अगला है पत्र में पता लिखते समय जो पिन कोड डाला जाता है उसका पहला अंक किसके बारे में किसके बारे में बताता है? तो पहला अंक राज्य को बताता है। ठीक है, अगला टिपटिपवा कहानी में भोला किस पौधे को बांचने की बात करता है? यहाँ पे पौधा नहीं होता बल्कि यहाँ पे होता पोथी। आप लोग अगर किताब पढ़े होंगे तो ठीक है, तो पंडित जी के पास एक पोथी था, उसी को बांचने की बात कर रहा था। अगला है गोनू झा आपकी पाठ्य पुस्तक की कौन सी कहानी का मुख्य पात्र है? तो बिना जड़ का पेड़। ठीक है, अगला है अपनी पाठ्य पुस्तक के दोहे शीर्षक पाठ के अंतर्गत किन किन कवियों के दोहे दिए गए हैं? तो इसका हो जाएगा आपका तुलसी, रहीम और कबीर। अगला है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में दीजिए। तो यहाँ है चांद ने भाड़े पर कुर्ता लाने की बात क्यों की है? तो यहाँ पे इसका आंसर है अगर माँ के पास पैसे ना हो तब वह भाड़े पर भी कुर्ता ला सकती है ना। अगला यहाँ पर है सोमन को बंदर पर दया क्यों आई? तो बंदर भूखा था और सोमन को देख रहा था ना। अगला हम लोग देखेंगे तो ननकू ने गोबर को मिट्टी में गाड़ने की बात क्यों की है? ताकि, तो इसका आंसर हो जाएगा ताकि गोबर का खाद बन सके। अगला हम लोग देखेंगे तो कलियां कब मुस्काती और कब मुरझा जाती है? तो जब सूरज उगता है तब कलियां जो है मुस्काती है या खिलती है और सूरज के डूबने पर मुरझा जाती है। अगला असलम ने अम्मी के द्वारा दिए गए रुपये को क्या किया? तो अपने दोस्त मोहन के पिता के इलाज के लिए दे दिया। अगला निम्नलिखित शब्दों को जोड़ करके नए शब्द बनाइए। तो जो यहाँ देख सकते हैं महाजोर उत्सव बराबर होता है महोत्सव। उसके बाद है हर्ष जोड़ उल्लास बराबर हर्षोल्लास, सूर्य जोड़ उदय बराबर सूर्योदय, चंद्र जोड़ उदय बराबर चंद्रोदय, आनंद जोड़ उत्सव बराबर आनंदोत्सव। ठीक है, अगला है निम्नलिखित शब्दों के विपरीतार्थक शब्द को लिखिए। तो नया का हो जाएगा पुराना, निराशा का आशा, देव का राक्षस, सही का गलत, आकाश का पताल। अगला हम लोग देखेंगे यहाँ पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग सौ शब्दों में दीजिए। तो यहाँ पे पहला है कि अपने मित्र के पास अपनी परीक्षा की तैयारी से संबंधित बातों का जिक्र करते हुए एक पत्र लिखिए अथवा चिड़ियाघर में पशु पक्षियों के रहने एवं खाने पीने की व्यवस्था कैसे की जाती है। तो हम लोगों ने सेकंड वाले का आंसर किया है।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तो चिड़ियाघर ऐसा स्थान होता है जहाँ पर तरह तरह के जानवर, पक्षी और अन्य जीव रहते हैं, जिनके खाने पीने के लिए चिड़ियाघर में निम्नलिखित व्यवस्था की जाती है। पहला है आपका पशु पक्षी जीव जंतु को खिलाने के लिए कुछ लोगों को रखा जाता है ताकि उनको समय पर खाना मिल सके। दूसरा है चिड़ियाघर के भीतर विभिन्न तरीके के भोजन और जल प्रदान किया जाता है। इस तरह से यह video यहीं पे ख़त्म होता है। आपको यह पेपर डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम से जुड़िए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Thanks for watching, bye bye.